हेलो फ्रेंड, नमस्ते। आज हम आपको मैदे का केक बनाना बताएँगे। ये बहुत आसान तरीके से बना है, बहुत फट से बन जाता है। इसके लिए मैंने एक बाउल लिया है। बाउल में हम दही लेंगे। दही को मैंने पहले से ही फेंट लिया था। आप भी दही लीजिएगा, एकदम गाढ़ी वाली दही लीजिएगा, उसको अच्छे से फेंट लीजिएगा, उसको अच्छे से मिला लेना है। वैसे मैंने इसको पहले से ही फेंट लिया था। और ये मैंने लगभग दो कटोरी के लगभग मैंने शुगर चीनी ले लिया है। अब इसको हम थोड़ी सी मैंने बचा दी थी दो कटोरी में। इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि मेरी चीनी अच्छे से पिघल जाए। इसको धीरे धीरे करके मिक्स करेंगे, चीनी मेरी अच्छे से पिघल जाएगी। अब इसमें हम इसमें हम लगभग मैदा डालेंगे। मैदा मैंने दो कटोरी के लगभग मैदा ले लिया है। ये मैंने मैदा ले लिया, ये मैंने मैदा ले लिया है। अब मैदे को हम दो कटोरी के लगभग मैंने मैदा भी ले लिया है। अब इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि एक अच्छा सा पेस्ट इसका तैयार हो जाए। इसको देखिए मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब इसमें मैंने एक कटोरी के लगभग सूजी डाल दी है। इसे भी हम अच्छे से मिला लेंगे। अब इसमें मैंने एक कटोरी रिफाइंड डाल दिया है। आप कोई भी ऑयल डाल सकते हैं, सरसों का तेल छोड़ के। अब मैंने इसमें सफोला का तेल डाला है और ये मैंने दूध डाल दिया एक कटोरी, थोड़ा सा बचा लिया, इसको अभी फिर से डालूँगी ताकि मुझे एकदम स्मूथ पेस्ट बनाना है। इसको अच्छे से हम मिक्स कर देंगे और आधे घंटे के लिए रेस्ट करने के लिए रख देंगे ताकि मेरी सूजी है वो अच्छे से फूल जाए और इस तरह से अच्छे से पेस्ट तैयार हो जाए। इसमें मैंने थोड़ा सा दूध और डाला है, थोड़ा सा मुझे और पतला करना था। इस तरह से मुझे अच्छे से बना लेना है। देखिए मैंने दूध को, तेल को सारे एक साथ ही मिक्स कर दिया, कितना अच्छा रिबन के जैसे इसका पेस्ट तैयार हो गया है। अब इसमें मैंने टूटी फ्रूटी डाल दी है, इसको आप डाल देंगे। इसको काटने पे अंदर से बहुत अच्छा स्वाद निकलता है, खाने में टेस्टी भी लगता है। ये मैंने टूटी फ्रूटी डाल दिया है। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इसको हम, इसके लिए मैंने एक इसको मिक्स कर देंगे ताकि सारे केक के अंदर ये आ, फैल जाए, कि जब केक काटूँ तो सारे केक के अंदर आ जाए। और ये मैंने मीठा सोडा डाल दिया, बेकिंग सोडा मिक्स करके दोनों डाल दिया है। अब इसे अच्छे से हम मिक्स कर देंगे।
इसको खूब बढ़िया से मिक्स कर देना है। अब इसमें मैंने कढ़ाई रख दी है हीटर पे और उसमें हम नमक डालेंगे जब तक ये मेरी हीट हो जाएगी गरम। उसके बाद हम चीनी थोड़ा सॉरी नमक मेरा थोड़ा सा हो गया। ये मैंने पेपर ले लिया है, बटर पेपर नहीं है तो आप इस तरह से कोई भी सादा पेपर ले सकते हैं। इसको टिफ़िन के आकार का गोल काट लीजिए। मैंने हाथ से ही कर लिया, इस तरह से ये गोल हो गया है। अब मैं जित, जो मेरी टिफ़िन थी उसमें मैं तेल लगा दूँगी अच्छे से, ताकि जो मैंने केक बनाना है वो चिपके ना। मैंने इसको लगा दिया है चारों तरफ से और इसे बटर पेपर ये तेल को लगा लिया है। इसके ऊपर तेल लगाऊँगी थोड़ा सा और ये मेरा बटर पेपर रेडी हो गया है। नीचे से भी लग गया है और ऊपर से भी लग गया है। अब इसमें जो मैंने बैटर बना के रखा था अच्छे से घोल के सब डाल देंगे हम। इसको 15 से 20 मिनट एकदम मीडियम फ्लेम पे रखना है, ये अच्छे से फूल जाएगा। अब मैंने इसको रख दिया है। अब इसको 10 से 15 मिनट के लिए मैं ढक दूँगी। और ये देखिए कितना बढ़िया मेरा तैयार हो गया है। देखिए फूल भी गया है। और इसको ठंडे होने पे ही निकालें। और मैंने कढ़ाई उतार दी, कढ़ाई से निकाल दी। इसको ट्रे में उल्टा करके रखना है, ये पेपर है, इसको ठंडा होने पे छुड़ाएं। इस तरह से देखिए ये बिल्कुल जला नहीं है, ये बहुत ही टेस्टी स्पंजी केक तैयार हुआ है। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया हुआ है, एकदम स्पंजी केक तैयार हुआ है। आप इसको ज़रूर बनाएं। डेकोरेशन के लिए मैंने ये जैम ले लिया था, आप किसी चीज़ से भी डेकोरेशन करते हैं कर सकते हैं। और ये मैंने चॉकलेट सीरम डाल दिया है, उसके ऊपर ये सौंफ वाली गोली डाल दी है। और ये मेरा ब्रेड, सॉरी ये मेरा मैदे का केक बन के तैयार हो गया है। आप इसको बनाइए, खाने में भी टेस्टी, देखने में भी अच्छा है। वीडियो मेरा अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।